नोवे पार्ट के question answer तो सबसे पहला question है आप लोगों को खालिस्थान बरने हैं सबसे पहला है humus की मात्रा dash मृदा में सरवादिक होती है कौन सी मृदा में सबसे ज़्यादा होती है humus की मात्रा जमीन में जो सबसे ऊपर की जो मिट्टी है, उसमें सबसे ज़्यादा होती है, और उसको हम शीर शम्रदा कहते हैं, हुमस की मातरा शीर शम्रदा में सबसे ज़्यादा होती है, यह देख रहे हैं, आप यहाँ पे लिखा हुआ है शीर शम्रदा, शीर शम्रदा के अंदर हुमस की मातरा सबसे अधिक होती है और यह शीर स्मृदा होती है यह हमने मिट्टी की परते देखी थी न तो जब से जो सबसे उपर वाली परत होती है जिसमें हम पेड़ पोधे उगाते हैं वो वाली परत शीर स्मृदा होती है अगला है डैश मृदा की जल धारन शमता सबसे कम होती है कौन से मिट्टी में पानी सबसे कम रुखता है, तो जो रेतिली मिट्टी जो होती है, उस मिट्टी में पानी सबसे कम रुखता है, तो उसको बोलते हैं बलुई म्रदा, बलुई म्रदा की जल धारण शम्ता सबसे कम होती है, बलुई मैं दिखा देता हूँ आपको कहा लिखा हुआ है, ये देख कहते हैं और इस मिट्टी की जल्धारन समता सबसे कम होती है बालूई मृदा अगला क्योस्चन है डैश मृदा का उपियोग बर्तन बनाने में किया जाता है कौन से मिट्टी से बनते हैं बर्तन आपके दखिए किताब के उपर ही लिखा हुआ है मृति का चिकनी मिट्टी का उपियोग बर्तनों खिलोनों और मूर्तियों को बनाने में किया जाता है कौन से मिट्टी से बनते हैं बर्तन चिकनी मिट्टी से और चिकनी मिट्टी को बोलते हैं मिरिण मैं म्रदा मिरिण मैं को आप लिखेंगे यह दिखा देता हूँ यह देख रहे हैं आखरी वाला C मिरिण मैं म्रदा चिकनी मिट्टी को मिरिण मैं म्रदा कहते हैं तो मिरिण मैं म्रदा से बरतन बनते हैं, तो सबसे आखिर का आपका उतर होगा, मिरिद में म्रदा ठीक है, इसको मृत्ति का भी कहते हैं अगले में आपको बताना है, सही कौन सा है शैल, कणों के अतरिक्त, मिरिदा में होते हैं मिट्टी में क्या-क्या होता है, इन चारों में से वाईयू और जल, जल और पादप, पादप मतलब पोधा, खनिज, जैव पदार्थ, वाईयू और जल, जल वाईयू और पादप तो इसमें, बिल्कुल सही बता है, हमारी मिट्टी में एक हनिज होते हैं, जयवपदार्त, वायू और जल ये सब चीजे होते हैं, जो पोदे होते हैं, तीव्र, मद्यम, या इनमेंसे कोई नहीं हाँ मिट्टी बहुत ही धीमे धीमे बनती है हजारों साल लग जाते हैं मिट्टी बनने में तो इसलिए मिट्टी का बनना एक धीमी प्रिक्रिया है अगला है मृधा में उपस्थित सडे गले पदार्त क्या कहलाते हैं मृधा में जो सडी गली चीजे पुरानी पत्तियां पड़ी हैं पुरानी लकडिया पड़ी हैं फलो के चिलके हैं बहुत अच्छे बहुत बढ़िया है बहुत बढ़िया, humus एकनम सही answer है, मिटी के अंदर जितने भी सड़े गले कदार्थ होते हैं, या पिर आप मिटी के अंदर जो खाद डालते हो, उस खाद में भी बहुत सारा humus होता है, खाद में जो humus होता है न, उसी के गारण खात डालने के बाद हमारी फसल अच्छी होती है, जो गोबर की खात जो डालते हैं खेतों में, उससे हमारी फसल बहुत अच्छी होती है, क्योंकि उसमें हुमस जादा होता है, निम्न में से किस मिटी में जल का अंतह सरवन सबसे अधिक होता है, इसका मतलब है कि कौन से मिट्टी बहुत जल्दी पानी पी जाती है पानी को सोक लेती है बलुई मिटी मतलब रेतिली मिटी मिरिण में मिटी चिकनी मिटी मिरिण में नहीं आहां बलुई मिटी रेत जो होता है आप रेत पर जैसी पानी डालोगे पानी तुरंत वो सोक लेगा तुरंत पान आवास देने वाली, इसमें देखिए क्या-क्या है, मारे पास बड़े कन, सभी प्रकार की म्रिदा, गहरे रंग की, सघन छोटे कन, हुमस की कम मात्रा, जीवों को आवास देने वाली, म्रिदा की उपरी परत, म्रिदा की उपरी परत से इज में क्या मिलेगा, म्रिदा की जो उपरी परत है, अगर मैं आपको फोटो दिखाता हूँ, यह था, यहां पर, आप देखिये म्रिदा की जो सबसे उपरी परत है, सबसे गहरे रंकी है, सबसे गाडे रंकी है, है ना, देख रहे हैं ना, फोटो में, सबसे गहरे रंकी है, तो यहां पे देखिए, यह तीसरा जो दे रखा है गहरे रंकी, है ना, तो म्रिदा की सबसे उपरी परत हुई गहरे रंकी, उसके बाद तीसरा दे रखा है बलुई म्रिदा, रेती लिमिटी, रेतीली मिटी में क्या मन रहा है यहां पे, बड़े कन, सभी प्रकार की म्रिदा, सगन छोटे कन, ह्यूमस की कम मात्रा, छोटे कन होते हैं चिकनी मिटी में, तो यह जो सगन छोटे कन है, यह आएगा उतर मिरिण में म्रिदा का, क्योंकि मिरिण में म्रिदा चिकनी मिटी होती और चिकनी मिटी में बहुत छोटे-छोटे कण होते हैं, उनके बीच में हवा कम होती है, इसलिए चिकनी मिटी पानी को बहुत देर में सोकती है, लेकिन रेतिली मिटी में बलुई मिटी के अंदर जो कण हैं वो बहुत बड़े-बड़े होते हैं, इसलिए वो एक दुसरे से चिपक नहीं पाते और उनके अंदर हवा भरी रहती है। इस कारण जब भी हम रेतिली मिट्टी में पानी डालते हैं, पानी तुरंत अंदर चला जाता है। तो बलूई मिट्टी के होते हैं बडे कन और मिरिन में मृदा चिकनी मिट्टी इसके होते हैं सगन छोटे कन चोथा दे रखा है इन्होंने मृदा की मध्यपरत अब मृदा की मध्यपरत में बताइए क्या आएगा सभी प्रकार की मृदा उत्तर आएगा या फिर हूमस की कम मात्रा मृदा की मध्यपरत में आएगा हूमस की कम मात्रा क्योंकि जैसे ही हम उपर की परत से नीचे की परत में जाते हैं, हुमस की मातरा कम हो जाती है खनिच की मातरा बढ़ जाती है, लेकिन हुमस की मातरा कम हो जाती है इसी लिए हमारे जो पोधों की जड़े हैं, वो ज्यादा तर उपर वाली परत में ही रहती है नीचे वाली परत में नहीं जाती, क्योंकि इसमें humans की मात्रा बहुत कम होती है, चोथे का उतर हुआ humans की कम मात्रा, इससे अगला है पहले वाला जो हमारा रहे गया था, जीवों को आवास देने वाली, इसमें हमें समझनी आ रहा था क्या उतर होगा है न, तो जीवों को आव आपको पेपर में ये नाप समझ आ रहा हो कि उत्तर क्या होगा तो बाकी के question को आप पहले कर लो तो आपको समझ आ जाएगा कि इसका बचे हुए का उत्तर क्या बन रहा है अगला है question मिटी परी छेदिका क्या है और इसके विभिन संस्तरों को चित्रद्वारा दर्शाईये उसको बोलते हैं मिटी परी छेदिका अब यह आपको भूक में दिखा देते हैं कि ये देख रहे हैं आप यह जो फोटो दिया हुआ है इसको मिटी परी छेदिका या म्रिदा परी छेदिका कहते आप लोगों ने इस question में ये बनाना है और मैं थोड़ा सा लिखवा देता हूँ आपको, ठीक है, चलिए लिखिए आप, म्रिदा की विभिन पर्तों को दर्शाना म्रिदा परिच्छेदि का कहलाता है, इसमें हम एक चित्र के द्वारा, मिट्टी की चार पर्तों को दिखाते हैं, लिख लिए सबने, इसमें आप लोगों को ये जो बुक में चित्र बनाया हुआ है, ये चित्र बनाना है, ठीक है, आप लोग लिख लो कि आपने ये चित्र बनाना है, अगला question हम देखते हैं, मिट्टी का अपर्दन क्या है, इसके विभिन कारकों के बारे में लिखिए, इसको हम लिखते हैं, मिट्टी का अपरदन होता है, जैसे कि आपके यां बहुत तेज बारिश होती है ना, तो बारिश में पानी में बहुत सारी मिट्टी बहके चली जाती है, उसको मिट्टी का अपरदन बोलते हैं, चीके लिखिए, बारिश तथा हवा के साथ मिट्टी की परत का बह जाना अपर्दन कहलाता है, इसके कारण हमारे खेतों की तथा मैदानों की उपजाव मिट्टी पानी के साथ बह कर नदियों में चली जाती है, और हमारी मिट्टी की उपजाव शम्ता कम हो जाती है. मुख्या कारण पेड़ों का काटना है, लिख लिए सबने, आगला क्योशन देखते हैं क्या है, मुख्या के विभिन प्रकारों के नाम लिखी है, हमने कितने तरह की मिट्टी के प्रकार पड़े इसमें? हाँ जी, बिल्कुल सही तीन प्रकार के, क्या क्या नाम है उनके? बलूई मिट्टी, दूसरा हमने पड़ा है, दोमट मिट्टी, दोमट बोल दया, दमट बोल दो, दोनों सही हैं, दमट मिट्टी, तीसरा मिरं मैं मिट्टी, मतलब के चिकनी मिट्टी. इनके आसान भी, मैं आपको बता देता हूँ, आसान भाष्चामें इनको क्या बोलते हैं, बलूई मिट्टी होता है हमारी, रेतिली मिट्टी, ठीक है, ताकि आपको याद रहे दोमट मिट्टी होती है, हमारे जो खेतों में मिट्टी होती है, वो वाली मिट्टी, जिसमें की बालुई और मिरिण में दोनों मिली हुई होती है, खेतों वाली मिट्टी, और मिरिण में मिट्टी होती है, चिकनी मिट्टी, लिख लिया, ठीक है, अगला क्योशन देखते है मृदा संरक्षन के लिए विभिन उपाईयों का वर्णन कीजिए मृदा संरक्षन का मतलब है कि मृदा आपर्दन को रोकना मिट्टी को पानी और हवा में बहने से रोकना उसको बोलते हैं मृदा संरक्षन मृदा संरक्षन के हम यहापे लिखते हैं क्या आएगा उत्तर मृदा आपर्दन को रोकने के लिए मृदा सन्रक्षन किया जाता है इसके निम्न उपाय होते है पेड़ों तथा पेड़ों तथा जंगलों को ना काटना अधिक से अधिक पेड़ लगाना खाली जगहों पर छोटे पोधे या घास उगाना जल का सन्रक्षन करना दिख लिए सब ने? ठीक है अगला क्योशन दिखते हैं क्या है बिर्षा ने अंतह सर्वन दर से संबंधित एक परियोग किया उसने पाया कि इस परियोग में प्रियुक्त म्रिदा के नमूने में से 200 मिली लीटर जल को अंतह सर्वन करने में 10 मिनट लगे म्रिदा का अंतह सर्वन दर ज्याद कीजिए म्रिदा का अंतह सर्वन दर निकालना है अंतह सर्वन दर का मतलब है कि मिट्टी ने कितने पानी को सोखा ठीक है जैसे माल लो आपने धर्ती पर एक गलास पानी डाल दिया तो धर्ती कितनी देर में उस एक गलास पानी को पी गई धर्ती ने कितनी देर में वो एक गलास पानी सोख लिया ठीक है वो होता है अंतह सर्वन और अंतह सर्वन दर निकालने का मतलब है यहां पे जैसे इन्होंने बताया है कि 10 मिनिट में 200 ml पानी अंतह सरण हुआ लेकिन जब हम किसी भी चीज की दर निकालते हैं तो हमें निकालना होता है कि जैसे यहां पे 10 मिनिट बताया है तो हमें बताना होगा एक मिनिट में कितना जल अंतह सरण हुआ जैसे हम चाल निकालते थे ना, पिछले पार्ट में, वैसे ही यहां पे निकालना है अंतह सरव नदर, उत्तर नमबर 8, उसी तरीके से हम इसे करेंगे, तो question में हमें क्या बताया है, question में बताया है, दस मिनट में, कितना पानी सोखा, तो दस मिनट में सोखा पानी हो गया, हमारा 200 ml, अब किसी भी चीछ की जब दर निकालनी होती है, तो हमें निकालना होता है, कि वो एक मिनट में कितना होगा, ठीक है, तो एक मिनट में सोखा हुआ पानी, कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे एक मिनिट का, बिल्कुल सही, 200 बटा 10, इसको जब भी आपके पास ऐसा कोई सवाल आए, आप ये सोचा करें, कि आपके पास मान लो 10 संत्रे हैं, और आप लोगों को वो 10 लोगों में बाटने हैं, तो हर किसी ओ कितने संत्रे मिलेंगे? एक, है ना, अगर आपके पास 10 संत्रे हैं और 10 लोगों में बाटने हैं, तो हर किसी को एक संत्रा मिलेगा, तो उसके लिए आप क्या कर रहे हैं, 10 को 10 से भाग कर दे रहे हैं, तो जब भी भी एक मिनट या एक घंटा, या एक आदमी, जब भी एक से कुछ निकालना हो, तो ज मनुटो जीतना दिया हुआ है, उससे हम भाग कर देते हैं जैसे हां पर 10 मिनट दिया हुआ था, तो टो हमने 1 मिनट का निकालना है, तो हमने जो 200 था उसको 10 थे भाग कर दिया, तो हमारे पास एक मिनिट में कितना पानी सोक हैंगा वो आ जाएगा, तो इसका उत्तर आ जाएगा 20 ml प्रती मिनिट, यहां पर प्रती मिनिट हो जाएगा, क्योंकि हमें एक मिनिट का निकाला ना, तो इसका मतलब वह एक मिनिट में 20 ml सोक रहा है, इसलिए 10 मिनिट में 200 ml सोक लेगा अंतहा स्रवण दर आ गई कितनी 20 ml पर मिनिट प्रती मिनिट समझ में आगे ना कैसे निकाला ठीक है लिख लिए सबने अगला दिखते हैं कुश्च नमबर 10 धान की फसल के लिए कौन से मिटी अधिक उब्युकत है बताईए कौन से मिटी दो मट और म्रिन में दोनो ठीक है तो दस्वे का उतर आएगा वैसे धान के लिए सबसे जाद अच्छी होती है म्रिन में जो चिकनी मिटी होती है तो उतर आएगा म्रिन में मिटी तथा क्विश्च नमबर 11 है कैसे स्थानों पर मिर्दा का अपर्धन अधिक होता है कौन सी जगह पर मिर्दा का अपर्धन जादा होता है इसका उत्तर लिखिए एसे स्थानों पर जहां पेड़ पोधे कम होती है और मिट्टी पर गास कम होती है वहां ब्रदा का अपर्धन अधिक होता है लिख ले सबने अगला क्योशन है चिकनी मिट्टी म्रिण में म्रिदा भारी क्यों होती है ठीक है इसका भी लिखवा देते हैं चिकनी मिट्टी के कण बहुत छोटे होते हैं और एक दूसरे से जुड़े रहते हैं इस कारण इन कणों के बीच हवा कम होती है जिस से इनकी सगंता बढ़ जाती है इसी कारण चिकनी मिट्टी भारी होती है लिख लिए सबने अगला क्विशन है कौन सी म्रिदा सबसे हलकी होती है और क्यों लिखिए बालूई म्रिदा सबसे हलकी होती है क्योंकि इसके कण बहुत बड़े होते हैं और इनके बीच काफी वायू होती है अधिक मात्रा में वायू होने के कारण यह मिट्टी हलकी होती है लिख लिए सबने अगला क्योशन है मिट्टी के प्रमुख अव्यव कौन कौन है थीक है तो मिट्टी के प्रमुख अव्यव हमने यहां पर सबसे पहले क्रिशन में पढ़ लिये थे कि मिट्टी किस किस चीज से बनती है तो यहां पर लिखवा देते हैं आपको जल्दी से मिट्टी के प्रमुख अव्यव खनेज, म्रदा, ह्यूमस, ह्यूमस, जैव पदार्थ, वायू तथा जल्दी होते हैं लिख लिए सबने अगला और आखरी क्योस्चन है आपका मिट्टी सनरक्षन के लिए वरक्षार ओपन क्यों आवशक है चलिए ये भी लिख लेते हैं पेड़ पोधों की जड़ें मिट्टी को अच्छे से पकड़ कर रखती है और हवा तथा पानी के साथ बहने नहीं देती इससे म्रिदा अपरदन नहीं होता इसी कारण हमें म्रिदा का सनरक्षन करने के लिए वरक्षार ओपन करना चाहिए ठीक है लिख लिए सबने इसी के साथ आपका ये पार्ट खतम हो गया है अगली क्लास में हम अगला पार्ट पढ़ना शुरू करेंगे और जो बच्चे आज नहीं आए हैं उनको आप ये क्योशन आंसर अपनी कॉपी में दिखा दीजिएगा ठीक है बाई